में आप सबी का इस पीडियों में सुजागत करता हूं मित्रो आपको पताएगा सथिक प्रोडेक्शन हाउस की महभारत यह महभारत स्टार्ट प्लस पर आई तो अश्को ने इस महभारत को काफी जादा पसंद किया था और एक बात तो आपको बताया कोई टीवी से हिट होता या फिर फ्लाफ होता है इसके जो जादत तर मुख जो में रिदूर्ट बनते वो इसके कलाकार ही बनते हैं और साइथ इस जो महभारत के कलाका तश को काफी जादा पसंद है तो साइथ इसलिए यह महभारत भी काफी जादा पॉपुलर और हिट हुई थी इसी भीछ हमारे किर्दार थे आरजुग आईजुग का करता सदिक प्रोडेक्शन हाउस के महभारत में निवायता अवनेटा शवीष शेक ने दूस पीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ शवीष थी कि रियल भरी लाइफ से कुछ बहुत रोचक सी बात है और बहुत इंटर्सिंग भरी जान करें तो आईए पीडियो में आगे बढ़ते हैं सभीष शेक का जन्मुआता है 26 मार्च 1984 को इनका जन्मुआत जंबू और कस्मी वे यह जंबू और कस्मीर के रहने वाले हैं और यह एक बैसे मुस्लिम है और इनके जो माता पिता के लावा है इनके बड़े भाई भी है और जैसा कि मैंने वी आपको हमी पता है शभी रोज जो सभीष शेक हैं यह जंबू और कस्मीर के रहने वाले हैं तो जो जादा तरह अपने पढ़ाई है जंबू और कस्मी से कंपलीट की पर इनूने अपने बड़ाई कंपलीट करने के बाद बैचलर ऑफसर जिसे हम कहते हैं LLB यहां से इ इन्होंने अपने लाइफ में बहुत सारी और भी डिग्रिया हासल के लिकिन जो मुखी डिग्रिया हुआं अपने जादा करीड के बारे में नहीं सोचा और अपने जो सपने हैं उतकी तरप जादा यह उडान भर्ण लगे और फिस साथ इसलिए इन्होंने फूटोग्राफी का इस टार्ट का काम करने के बाद इन्होंने मौटलिंग का वी काम इस्टार्ट करते हैं यह बहुत इस अच्छे मौटल निकले और इनको मौटलिंग के लिए बहुत बड़े-बड़े ओफर आने लेगे लेकिन सन 2009 म की निका टेलीविजन जट विए पहुं के मातम से इन्होंने टेलेविजन जगत अपने कदम जबं लीत हैं तुर्सरों यह वजय बने के बहुत ऑद बंक और सिरील बहुत जल्द था बहुत अच्छे इनकी करतार का ओफडर 1732 का क्रतार किया इसके ğlबने नब्या कि में मैं स्टॉफ लखी और बहुत सारे टीवी सीरियल्स में इन्होंने काम किया हुआ है लेकिन अभी तक सभी सिख की लाइफ को कुछ ऐसा गैरेक्टर नहीं मिल पाया तो जिसके लिए दर्शक उनको हमेशा याद रखें और फिर इसके पास उनके पास आफर आता है महाभार नेवातों हर लेगे लेकिन दर्शकों के मन में अपनी अलग से छभी बना पाना बहुत ही मुश्कले थी कि अल्रैडी से फिरोज खान ज्योंकि अर्जुन के दाम से जाने जाते हैं ये काफी अच्छे बिया चुपा की महाभारत में नों बहुत ही अच्छे से अर्जुन क अफनी जो फिरोज खान है उनकी बिगारी ऺारीने अनों ने दर्शकों के बीच अर्जुन के रूप में اपनी अलग से इमेज कायम करी और यही एक ब्जाय बधनी की टर्शक इनकों इतना जादा पूसंद करते हैं कि कि इनों ने दर्शकों के अपनी अलग प्रबी ने अपना फे हो इनों ने अपना वैट कर लिया था 95 विज जो कि लगभग 20 किलो से भी ज्यादा इनों अपना में पूटप किया था केवल आरजूनक को गैरक्टर को जादा रियालिस्टिक बनाने के लिए कह सकते हैं उने काफी जदा महनत के अरजुन के किरदार के लिए और इसलिए इसी का परणाम सरुख इनके लिए काफी जदा ये किरदार अच्छा भी सावे तो अब जब अर्चुन के बारे में बात चली तो मैं अब की बात और बता दो, जो भी अर्चुन के करिदा दर्शुकुर को सबसे ज्यादा पसंद आन्तिया हैं, जिक टूबह जिल्म और अपर महाभारत करने का बाद इन्होंने जयादा-ireund रेट रॉल ही, और इन वाय और डीज रोर में यह जादा तर हमको नजर आए जैसे कि सोनी टीवी पर आने वाले टैनी वीजन प्रोग्राम कुछ रंग प्यार के ऐसे भी यहाँ परेरों ने देग दिक्षित का यह बहुत ही कूल और बहुत ही अच्छा किर्दार थिया यह भी किर्दा देश अबीर राजबनसी की भूंड का नबात के लिए आपको नजर आएंगे जो कि लीड डूल है हीरो है एक तरीकिस हम कह सकते है टीवी सीरियल के और यहाँ पर आवीर और मिस्टी के लावे स्टोरी दर्श को काफी जदा पसंद आते हैं और यह भी टीवी सीरियल काफी अच् उनका गिर्दा निवाने के लिए बहुत सारे धेरु सारे और भी आवार्ट मिलते हैं जो हम सभी शेक की लाइफस को अगर देखते हैं तो इससे हमको एकी बात ज्यादा तो समझ में आती है कि अगर आपने चाहा है अपने सपने की तरफ और आन बढ़िए बहां पर आपक इस वीडियो को लाइक कर देजागा चैनल को सबस्क्राइब कर देजाए और प्रस्टी बाइक अगर देखते हैं तो इन अबन मिसन और अबटेट फों में तिल देख और बाप आ टेकिए सियू नमाय नेक्स वीडियो